हम नए सर लेकर पहुँचेंगे ऐ वतन तेरे लिए फांसियों से जब पुराने सर उतारे जाएंगे खुन टपकेगा देखना अमारा एहले वतन हुसने आजादी के जब गेसू सवारे जाएंगे झाबाा नमस्कार खब्रे फी तक देख्रें सर आप जब जश्ने आजादी मनाने थाएंगे आपके साम्छ Nada मुम्ताओ वाजादी जिसे आज हम और आप जी पा रहे हैं वाजादी जो आज हमारा और आप का पहला हाक बना है वो इतनी आसाँनि इसे हमें रंगों से जादा गाड़ा है और शहादत के रंग को काइनात का कोई भी रंग फीका नहीं कर सकता है तो चलिए आज सल्यूच करते हैं शहादत के उसी रंग को और मनाते हैं जशने अज़ादी अपने एक अलग अज़ादाज में आज़ादी के बाद से लेखर अब तक इस देश की आज़ादी को मनाने के लिए इस देश में तमाम शहादत देने वाले लोगों को याद करने के लिए अलग अलग वक्त पर अलग अलग दोर के शायरों ने कवियों ने साहिते कारों ने अपने अपने तरीके से अपने कलम के ज़रिये उन आज़ादी दिलाने वालों को शहादत दी है उन्हें सल्यूट किया है कभी रंगे बसंती चोला लिखा गया, कभी सर्फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजवे गातिल में है इन लाइनों के जरिये कोशिश की गई पूरी दुन्या को ये बताने की कि ये आज़ादी हमारे लिए इतनी सस्ती नहीं है और इसकी कीमत जब तक इस काइनात का वजूद रहेगा, नामों निशान रहेगा, तब तक शायद कभी कम नहीं हो सकती तो चलिए आज आज़ादी का जश्ट मनाते हैं अपने इसी अंदाज में एक कवी सम्मिलन के जरिये तमाम महतरम शायरों के जरिये गजलकार भी हैं, गीतकार भी हमारे साथ स्टूडियो में आपकी मुलाकात भी कराएंगे लेकिन मुलाकात करने के लिए मैं पहले एक शक्स से आपका तारूफ कराऊंगी, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मदन सहानी जी, आप शुतिष साहिते कला परिवार के महा सचिव भी हैं, गुरगाओं के वरिष्टम साहितिकार और कवीों में से एक हैं और अमोमन आसपास जितने भी कवी सम्मिलन मुशायरे आयोजित किये जाते हैं, मदन सहानी वो एक ऐसे शक्स होते हैं जिनके बिना तमाम आयोजन, तमाम मुशायरे, तमाम कवी सम्मिलन अधूरे होते हैं तो अपने पैनल में मौजोद बाकी कवी और शायरों का तारूफ कराने के लिए मैं रोख करूँगी मदन सहानी जी आपका, आप अपने अंदाज में सबका तारूफ कराएं, क्योंकि जो जुम्मेवारिया आप अब तक आदा करते हैं, हमारा कोई इरादा नहीं कि हम आज भी आपको उससे छुटकारा दे, मदन सहानी जी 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 आपका, आज हमारे बीच इस देश के चहेते कुछ कवीयों को आमंत्रित किया गया है, और मुझे लगता है कि उनकी रचनाओं के माध्यम से आप जशन आजादी का रंग और भी गाड़ा होता देखेंगे, मेरे बा गजल के खेत्र में, लेकिन अपनी पहचान आज पूरे देश में वो बना चुका है, और अभी निकट भविश में उने पाकिस्तान जाने का निमंत्रन मिला है, आज हम उनकी रचनाओं को सुनेंगे, उनकी घजलों को सुनेंगे, और मुझे लगता है कि विशालबाग आपने वहा क्या बात है, और ऐसे अनेक टीवी कारेग्रों में कई बार देखा होगा, उनकी रचनाएं अपने आप में जा संदेश देती हैं, वहां एक कहरा व्यंग भी कहती हैं, इधर दाई और मुम्ताज के बाद भाई हरेंदर यादर बैठे हैं, हारियान्मी और अपनी रचनाओं को लिखते हैं, और उनकी रचनाओं में भी जान देश भक्ती देखने को मिलती है, वहां एक व्यंग स्पष्च जहलगता है, इसके माध्यम से वहाज की समाज की विरूपता पर व्यंग कसते हैं, भाई तिलो कोशिक उनके बिलकुल साथ बैठे हैं, और पूरे देश में बहुत सहचता से, बहुत प्यार से सुना और समझा जाता है, वीनागरवाल हमारे पीच एक महला कवित्त्री की रूप में, लेकिन जिनकी पहचान पूरे देश में आज है, अपनी रचनाओं के माध्यम से, और उनकी रचनाओं समाज के विभिन पहलूँ के लिए खबरे आप तक के माध्यम से आपके बीच में हैं, मुझे पूरा विश्वाश है कि जब हम इस मैफिल से उठेंगे तो अपनी चाप छोड़ कर जाएंगे बिल्कुल ठीक कहा आपने, बहुत बहुत शुक्रिया मधन साहनी जी आपका तमाम कवियों का, शायरों का, शायरा का, कवित्री का यहां पर इस तरीके से परिचे देने के लिए बहुत शुक्रिया आपका से युवा लोगों के लिए ही लिखा है कि उकाबे रूख बेदार होती है जब जवानों में नजर आती है मनजिल उन्हें अपनी आसमानों में विशालबाग साब आपको आप ही के लाइनों के जरिये यहां पर दावत देना चाहूंगी विशालबाग साब लिखते हैं सीने म एक आग लगाए रखते हैं मुझको मेरे खाब जगाए रखते हैं विशालबाग साब पुकारा था, उनका मेरी तरफ इशारा था और शेर है कि हम निकलाए जिसम से बाहर कि हम निकलाए जिसम से बाहर उसने कुछिस तरह पुकारा था मतलब एक शेर सुने का है कि मामूल ये बात नहीं जो तुझ पर आकर अटके हैं कि मामूल ये बात नहीं जो तुझ पर आकर अटके हैं नैन ये मेरे बन जारे हैं चहरों चहरों भटके हैं कि मामूल ये बात नहीं जो तुम पर आकर अटके हैं नैन ये मेरे बन जारे हैं चेहरों चेहरों भटके हैं अब शेर सुनिए कि बारिश की बूंदों में अब के गर्मी भी है खुश्बू भी यू लगता है जैसे गीले बाल किसी ने जटके हैं यू लगता है जैसे गीले बाल किसी ने जटके हैं एक गजल के चंद अशार हैं मुझाज़ फरमाएं अर्ज कि हमने दिल में अब तक उसका प्यार बसा कर रखा है कि हमने दिल में अब तक उसका प्यार बसा कर रखा है चोटी चोटी यादों का अमबार लगा कर रखा है कि हमने दिल में अब तक उसका प्यार बसा कर रखा है चोटी चोटी यादों का अमबार लगा कर रखा है और शेर सुनिए कि देखो तो ये कागा आखिर क्यूं संदे साल आएगा कि सोचो तो ये कागा आखिर क्यों संदे साल आएगा वो चार दिवारी पर तो हमने काच बिछा कर रखा है और शियर है कि देखें उसके चाहने वाले रीस कहां तक करते हैं कि देखें उसके चाहने वाले रीस कहां तक करते हैं हमने च्छत पे उसकी खातर चांद मंगाकर रखा है बहुत को तो ये चाहने orarबारी कार तक करते हैं हमने च्छत पे उसकी खातर चांद मंगाकर रखा है और शीर सुनिए कि एक दिन मेरा बेटा मुझसे बढ़कर नाम कमाएगा कि एक दिन मेरा बेटा मुझसे बढ़कर नाम कमाएगा बाप ने दिल ही दिल में ये अर्मान सजा कर रखा है कि बाप ने दिल ही दिल में ये अर्मान सजा कर रखा है और आखरी शेर और गवारा करें कहा है कि कि आखिर तक वो ना माना तो दिल का जखम दिखा दूँगा आड़े वक्त को तरकश में ये तीर बचा कर रखा है हमने दिल में अब तक उसका प्यार बसा कर रखा है छोटी छोटी यादों का अंबार लगा कर रखा है बहुत शुक्रिया बड़ी मेरबानी करता हूँ कि मास्टर जी पढ़ा रहे थे बच्चों का ग्यान बढ़ा रहे थे अचानक उन्होंने एक सवाल किया बच्चों का बुरा हाल किया बोला 1942 की प्रमुग घटना और प्रमुग पात्र का नाम बताओ कक्षा में सन्नाटा सन्नाटे में कक्षा लेकिन जैसे ही घटना फोटी टूए लब स्टोरी रमुग पात्रमन इसा को लाला बच्चे दिग्ब्रमित थे मास्टर जी चकित थे बुले रे बेकूप 1942 में गांधी जी ने भारत छोगवांदोलन चलाया था आज आधी का बिगुल बजाया था चात्र बोला वो तो मुझे भी पता है स अब पर इन बातों का आप कहा रहा था चामुक तो वो है जिसे दूरज़न पे बार बार दिखाते हैं और गांधी विनोबा जैसे लोग गांधी विनोबा जैसे लोग सर्फ जैनती पर याद आते हैं एक चोटी रशना आपके बीच ओर रखता हूँ सिरसक है भगवान राम और मोबाइल एक बार दियों लोग में भगवान राम से मुलाकात हुई कुछ पिछले जर्म की चर्चा कुछ बेवहरिक बात हुई हो रही थी हंसी ठिठोली इसी बीच शीता राम से बोली भगवन आप तो अंतर्यामी हैं तीनों लोग के स्वामी हैं इस लोग के लिए भी कोई स्कीम चलवाईए और मुझे भी एक अच्छा सा मॉबाइल दिलवाईए यों तो कोई सेट इतना बिस्वस्थनी नहीं जो अगनी परिच्छा दे सके यों तो कोई सेट इतना बिस्वस्थनी नहीं जो अगनी परिच्छा दे सके फिर भी मांग हो जिसकी बाजार में दिला दीजे मुझे उपहार में पहले ही हो जाता यदि मोबाईल का आविश्कार राम और ना ले जा पाता मुझे समंदर्टा मैं सुचित कर लेती मैं संकट में हूँ जल्दी आईए नाथ इस छट्म बेसी सादू से मुझे दिलाईए निजात ना मुझे जहलनी परती बिरह की आग ना आप करते मेरा परिट्या बगल में लच्मक जी थे बगल में संद्टा लेती, आप कर दो